नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel education expert study में। देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी खबर है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है van vibhag को मिले नौ सौ निन्यानवे वन आरक्षी, तीन सौ इकतीस महिलाएं भी शामिल। दोस्तों जो आपका van vibhag की भर्ती चल रही है दोस्तों बारह सौ अट्ठारह पदों पर, उसकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है दोस्तों लग चुकी है और नौ सौ निन्यानवे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन हो चुका है। दोस्तों इन नौ सौ निन्यानवे अभ्यर्थी में से तीन सौ इकतीस महिलाओं का भी सिलेक्शन हो चुका है। दोस्तों मेरी तरफ से इन सभी अभ्यर्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए आगे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, आपका जो joining letter है वो कब मिलने वाला है और आपकी जो ट्रेनिंग है वो कितने महीने की होगी। दोस्तों इसमें पूरी जानकारी आपको दी गई है, मैं आपको पूरा पढ़कर बता देता हूँ इसमें लिखा क्या गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है, Uttarakhand van vibhag में वन आरक्षी के भर्ती प्रक्रिया Uttarakhand चयन के आयोग ने पूरी कर ली है। मंगलवार को नौ सौ निन्यानवे वन आरक्षियों की प्रथम चयन प्रथम चयन सूची van vibhag को सौंप दी गई है। इनमें तीन सौ इकतीस महिलाएं वन आरक्षी शामिल है। प्रमुख वन संरक्षण हाफ राजीव भर, भर्तरी ने इनकी पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि चयनित वन आरक्षियों को अपने अपने वन प्रभागों में पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से पूर्व ज्वाइनिंग करना होगा। दोस्तों आपकी जो ज्वाइनिंग है वो पंद्रह दिसंबर से पहले होने वाली है। देखिए दोस्तों आगे इसमें क्या लिखा गया है, आगे लिखा गया है van vibhag में वन आरक्षी के रिक्त पदों के लिए लिखित परीक्षा, शारीरिक परीक्षा, दौड़ व अभिलेखों के सत्यापन का कार्य Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने संपन्न करवाया। इसके बाद आयोग ने नौ सौ निन्यानवे वन आरक्षियों की प्रथम चयन सूची van vibhag को सौंप दी है। दोस्तों आपके नौ सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है और जबकि आपकी जो वैकेंसी वो बारह सौ अट्ठारह थी। देखिए इसमें आगे जानकारी दी गई है ऐसा क्यों हुआ। van vibhag की ओर से Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, देखिए आगे लिखा गया है, चयन आयोग की को बारह सौ अट्ठारह पदों का अधियाचन भेजा गया था, जिसके क्रम में नौ सौ निन्यानवे की प्रथम सूची आयोग की ओर से भेजा भेज दिया गया है। तो दोस्तों आयोग की तरफ से नौ सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हो चुका है। शेष अभ्यर्थियों की संस्तुति जो किन्हीं कारणों से लंबित है, शीघ्र ही अनुवर्ती संस्तुति संस्तुति के बाद भेज दी जाएगी। नियुक्ति पाने वाले नौ सौ निन्यानवे वन आरक्षियों में तीन सौ इकतीस महिला वन आरक्षी की भी शामिल है। इनमें सबसे अधिक अभ्यर्थी जनपद देहरादून से, दोस्तों देहरादून जनपद से सबसे अधिक अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है। देखिए इसमें आगे लिखा गया है, वह सबसे कम अभ्यर्थी बागेश्वर रुद्रप्रयाग से हैं। विभाग प्रमुख भर्तरी ने बताया कि अब नियुक्ति होने वाले वन आरक्षियों को औपचारिकताएं पूर्ण करने के बाद एक ओरिएंटेशन कार्यक्रम में भाग लेना होगा। इसके साथ ही अपने दो वर्ष के परिवीक्षा काल के दौरान निर्धारित परीक्षण कार्य भी पूर्ण करना होगा। और दोस्तों आपका जो परीक्षण कार्य है दोस्तों, आपकी जो ट्रेनिंग है वो भी पूर्ण करके आप दोस्तों अपना जो जॉब है दोस्तों वो वो कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी गई है, अखबार में अमर उजाला लिखा हुआ है दोस्तों इसमें। तो आपका जो सिलेक्शन दोस्तों हो चुका है। तो दोस्तों मेरी तरफ से फिर पुनः आपको हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही। अगर video पसंद आई तो लाइक करें। अगर दोस्तों आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। धन्यवाद।